नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मणिपुर के चुराचांदपुर जिले में गुरुवार की देर रात 300 से 400 लोगों की भीड़ ने एसपी ऑफिस पर हमला कर दिया। लोगों ने एसपी ऑफिस पर पथराव किया, एक बस और आसपास की जगहों में आग लगा दी। मणिपुर पुलिस के मुताबिक जवाब में रैपिड एक्शन फोर्स सहित दूसरे सुरक्षा बलों ने आंसू गैस के गोले दागे। सुरक्षा बलों ने फायरिंग भी की, जिसमें दो लोगों की मौत हो गई, करीब 25 लोग घायल हो गए। ताजा हिंसा के बाद चुराचांदपुर में पांच दिनों के लिए मोबाइल इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई। पुलिस ने बताया कि हमलावर एक पुलिस कांस्टेबल को सस्पेंड करने पर विरोध कर रहे थे। चुराचांदपुर कुकी जो जनजाति बहुल क्षेत्र है, यह राजधानी इम्फाल से पैंसठ किलोमीटर दूर है। मणिपुर में मई 2023 में शुरू हुई हिंसा में चुराचांदपुर सबसे अधिक प्रभावित क्षेत्रों में से एक था। मणिपुर पुलिस के मुताबिक 14 फरवरी को हेड कांस्टेबल सियाम लाल पाल को एक वीडियो सामने आया था। पुलिस ने बताया कि हमलावर एक पुलिस कांस्टेबल को सस्पेंड करने का विरोध कर रहे थे। चुराचांदपुर कुकी जो जनजाति बहुल क्षेत्र है, यह राजधानी इम्फाल से पैंसठ किलोमीटर दूर है। मणिपुर में मई 2023 में शुरू हुई हिंसा में चुराचांदपुर सबसे अधिक प्रभावित क्षेत्रों में से एक था। मणिपुर पुलिस के मुताबिक 14 फरवरी को हेड कांस्टेबल का एक वीडियो सामने आया था। इसमें वो हथियारबंद बदमाशों के साथ दिखाई दिए थे। हेड कांस्टेबल ने बदमाशों के साथ बंकर में सेल्फी भी ली थी, जो वायरल हो गई। इसके बाद एसपी ने उन्हें सस्पेंड कर दिया। प्रदर्शनकारियों का आरोप है कि हेड कांस्टेबल को गलत तरीके से निलंबित किया गया है। उन्होंने हेड कांस्टेबल को वापस बहाल करने की मांग की।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।